हाँ तो नमस्कार प्यारे साथियों, DJ Sir Classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है, अभिनंदन है। हम बात कर रहे थे भारतीय इतिहास की। भारतीय इतिहास के अंतर्गत क्या क्या पढ़ रहे थे, कुछ पढ़ रहे थे हमने। सबसे पहले हमने देखा था किस प्रकार से sindhu ghati sabhyata की बात कर रहे थे। किसकी बात कर रहे थे प्यारे साथियों? sindhu ghati sabhyata के बारे में पढ़ रहे थे। sindhu ghati sabhyata में हमने कुछ सब कुछ देख लिया था, लगभग काफ़ी कुछ देख लिया था, किस प्रकार से वो अस्तित्व में आई, किस प्रकार से कहाँ कैसे और कहाँ किस प्रकार से उसका जीवन या सामाजिक जीवन, सारी चीज़ें हमने काफ़ी कुछ देखा था। और जो आप नक्शा देख ही रहे होंगे, ये जो देख रहे हैं आप, ये दिखाई दे रहा है आपको, ये sindhu ghati sabhyata के नगर का चित्र है। किस प्रकार से मतलब लोग यहाँ पर निवास किया करते थे, किस प्रकार से यहाँ पर बसावट हुआ करते थे, ये सारा दृश्य आप इसी को देख रहे हैं प्यारे साथियों। ये क्या है? ये sindhu ghati sabhyata का चित्र क्या है? क्या है? sindhu ghati sabhyata क्या है? sindhu ghati sabhyata का चित्र दिखाई दे रहा है आप, ठीक है। कल वाला थोड़ा सा रिवाइज करते हैं, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। प्रकार से देखिएगा, एक एक चीज सबसे पहले हमने देखा था, इसका मैप देखा था, किस प्रकार से यहाँ से सिंधु नदी निकल कर आती है। यह सिंधु नदी प्राचीन समय में सिंधु नदी हुआ करती थी और सिंधु नदी यहाँ से इस तरीके से निकल कर आती है। उत्तर भारत की तरफ से सिंधु नदी निकल कर आ रही है, कई सारे भागों में विभाजित हो रही है। कई सारे भागों में विभाजित होने के पश्चात इसके आसपास में जो लोग बसावट हो गई, इसके आसपास जो लोग बसने लगे या रहने लगे या निवास करने लगे, वही यहाँ पर क्या कहलाने लगी प्यारे दोस्तों, sindhu ghati sabhyata कहलाने लगी। देखिएगा क्या सिचुएशन आ जाती है। इस प्रकार से हमने देखा, प्रकार से हमने देखा प्यारे दोस्तों, और देखते ही कहा जाता है कि यहाँ पर क्या सिचुएशन आती है कि ये सारे नगर जो देख रहे हैं यहाँ पर आमरी, बालाकोट, मोहनजोदड़ो, सिंध, सिंधु ये नदी है, और उधर से सतलज, हड़प्पा, हड़प्पा के बाद ये रावी वगैरह, ये सारे जो स्थल देख रहे हैं, सबसे उत्तरी छोर मांडा। इसके बाद हम बात करें नेक्स्ट, देखिएगा भारतीय इतिहास का हमने जिक्र किया था, तीन भागों में विभाजित किया था, प्रागैतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल। सबसे पहले देखा था हमने जिसके लिखित साक्ष्य मिलते हैं वो लिखा हुआ या पढ़ा जा सके, जिसको लिखा गया है वही पढ़ा जाएगा, इसके लिखित साक्ष्य नहीं मिलते। इसके कौन से साक्ष्य मिलते हैं? पुरातात्विक साक्ष्य मिलते हैं, तो इसे काल को क्या प्रागैतिहासिक काल कहा हमने। आद्य ऐतिहासिक काल कैसे काल कहलाएगा जिसके बारे में लिखा तो गया है लेकिन पढ़ा नहीं जा सका, और इसी के अंतर्गत आपकी sindhu ghati sabhyata आती है। क्या आती है भाई? sindhu ghati sabhyata इसी के अंतर्गत आती है। और बात करें ऐतिहासिक काल जिसके बारे में लिखा भी गया है और पढ़ा भी गया है, क्या लिखा भी गया है और पढ़ा भी गया है, ऐसे काल को क्या कहेंगे? ऐतिहासिक काल कहेंगे।
चलिए नेक्स्ट बात करते हैं sindhu ghati sabhyata के बारे में। सर्वप्रथम जो जानकारी देने का कार्य करते हैं जॉन मार्शल के द्वारा 1826 में दिया जाता है। ये पत्र प्रकाशित करते हैं एक, और उस पत्र में अठारह सौ बयासी में इसकी, अठारह सौ बयालीस में इसकी जानकारी प्रकाशित करते हैं, इसकी हड़प्पा स्थल की, और दयाराम साहनी के द्वारा इसकी खोज की जाती है। कौन से स्थल की भाई? हड़प्पा स्थल की खोज की जाती है। और देखिए किस तरीके से हमने हड़प्पा तक पहुंचने का कार्य किया था। रेलवे लाइन बिछाई जा रही थी, कहां पर बिछाई जा रही थी? कराची से लाहौर के बीच। कहां पर बिछाई जा रही थी भाई? कराची से लाहौर के बीच 1856 में एक रेलवे लाइन बिछाई जा रही थी। वहां पर कहा जाता है क्या यहाँ पर ईंटें यानी कि सपोर्ट खत्म हो जाने के कारण कहा, जब सपोर्ट खत्म हो जाते हैं, सपोर्ट खत्म हो जाने के बाद यहाँ पर प्रयोग में किया गया एक टीले पर खुदाई की गई, और उस टीले पर खुदाई करने के बाद प्यारे दोस्तों क्या सिचुएशन आती है, यहाँ से किसके आदेश पर? बर्टन बंधुओं के आदेश पर। आदेश किसने दिया भाई? किसके आदेश पर? बर्टन बंधुओं के आदेश पर क्या की गई, यहाँ पर उत्खनन किया गया, खुदाई की गई। कहाँ पर भाई खुदाई की गई? और खुदाई कहाँ पर की गई? इस टीले पर की गई। इस टीले पर खुदाई करने के बावजूद कहा जाता है यहाँ से काफ़ी सारी ईंटें निकलती है और ईंटों का प्रयोग यहाँ पर इस रेलवे लाइन के सपोर्टर के रूप में किया जाता है। इसके रूप में किया जाता है भाई, सपोर्ट के रूप में किया जाता है। चलिएगा ये बात करें नेक्स्ट, आगे बात करें प्यारे साथियों, और आगे कहा जाता है कि यहाँ पर हमने नामकरण किया था, जॉन मार्शल ने इसको सिंधु सभ्यता को क्या नाम दिया था? सिंधु सभ्यता को जो नाम देने का कार्य किया था ये जॉन मार्शल के द्वारा दिया गया था प्यारे दोस्तों। और कौन सा नाम दिया गया था? सर्वप्रथम कहा जाता है सिंधु सभ्यता कहा था। इसको क्या कहा था भाई? सिंधु सभ्यता कहा था। sindhu ghati sabhyata Rafiq Mughal के द्वारा कहा गया था, और इसे हड़प्पा जो है वर्तमान स्थल या प्रारंभिक जो स्थल मिला था इसका, उसके आधार पर इसे क्या कहा गया? इसे हड़प्पा सभ्यता कहा गया। तो ये तीनों नाम आपके सामने स्पष्ट हो जाते हैं, और स्पष्ट हो जाने के साथ साथ प्यारे दोस्तों, जब स्पष्ट हो जाते हैं, स्पष्ट हो जाने के साथ साथ प्यारे साथियों यहाँ पर सिचुएशन क्या आती है, हम देखते हैं इसका विस्तार कहाँ कहाँ है। हमने इसके विस्तार के बारे में चर्चाएं की। विस्तार के बारे में चर्चा करें तो कहा जाता है कि यहाँ पर देखें तो क्या-क्या सिचुएशन आती है, इसका विस्तार कहाँ कहाँ है, किस किस क्षेत्र में इसका विस्तार देखने को मिलता है। इसके विस्तार में हमने देखा sindhu ghati sabhyata का भारत, पाकिस्तान, अफगानिस्तान तीनों देशों में इसका विस्तार मिलता है। सर्वाधिक जो विस्तार है अपने भारत में देखने को मिलता है। कहाँ पर देखने को मिलता है भाई? भारत में देख। सबसे कम जो विस्तार देखने को मिलता है वो कहाँ पर मिलता है? अफगानिस्तान में देखने को मिलता है। ये भारत में, और जो इसके उत्तरी स्थल मंडीगोक और साउथ गोई इसके उत्तरी स्थल माने जाते हैं, ये हमने चर्चा कर ली थी। इसके बाद बात करें तो यहाँ पर हमने देखा था इसका विस्तार, क्या देखा था भाई? इसका विस्तार, इसके विस्तार के बारे में कहा जाता है कि इसकी चौड़ाई सोलह सौ किलोमीटर, जबकि ऊंचाई का देखा तो ये किस प्रकार से, अर्थात इधर से पूर्व से पश्चिम देखा जाए तो कितनी 1600 किलोमीटर, कितनी बार दोस्तों 1600 किलोमीटर लंबाई मानी जाती है। उत्तर से दक्षिण की देखा जाए तो 1400 किलोमीटर मानी जाती है। बात करें क्षेत्रफल की, कहा जाता है इसका क्षेत्रफल जब इसको खुदाई की गई तो कहा जाता है सिंधु सभ्यता का जो क्षेत्रफल माना जाता है टोटल वो बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर माना गया था। लेकिन कुछ समय बाद यहाँ पर और उत्खनन किया गया और खुदाई करवाई जाती है और खुदाई करवाने के बाद यहाँ पर लगभग 20 लाख वर्ग किलोमीटर तक क्षेत्रफल पहुंच जाता है। आकृति प्रारंभिक अवस्था में कौन सी थी प्यारे दोस्तों? त्रिभुज के समान थी, लेकिन बाद में विषमकोणीय चतुर्भुज के समान मानी जाती है। इसके देखें तो सर्वप्रथम कहा जाता है कि ये मांडा इसका उत्तरी स्थल माना जाता है। भारत में देखें तो मांडा को उत्तरी स्थल माना जाता है, जबकि दैमाबाद जो महाराष्ट्र का स्थल है ये दक्षिण का, भारत में देखा जाए तो भारत का सबसे दक्षिणी स्थल माना जाता है। और बात करें तो पूर्वी स्थल कहा जाता है आलमगीरपुर जो यूपी में पड़ता है प्यारे दोस्तों, वर्तमान में मेरठ के पास है। और कहा जाता है इसका पश्चिमी स्थल माना जाता है तो सुतकांगे डोर कहाँ पर, बलूचिस्तान पाकिस्तान में पड़ता है। ठीक है, यहाँ तक बात की। इसके बाद आगे बढ़े, इसके बाद आगे देखा हमने क्या देखा भाई, इसके उपनाम क्या क्या उपनाम होते हैं हो सकते हैं सिंधु सभ्यता के। इसे हड़प्पा सभ्यता कहा, सिंधु sindhu ghati sabhyata कहा, सिंधु सभ्यता कहा, कांस्य युगीन सभ्यता कहा, मातृसत्तात्मक सभ्यता कहा। और ऋग्वेद में इसे क्या कहा गया भाई, हरियूपिया कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसे? ऋग्वेद में हरियूपिया कहा जाता है। ये नगरीय सभ्यता है। कौन सी सभ्यता है भाई? ये नगरीय सभ्यता है। इसे सैंधव सभ्यता भी कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? सैंधव सभ्यता भी कहते हैं। नगर नियोजन की बात करें तो नगर नियोजन की बात करें तो यहाँ के जो नगर था, यहाँ का नगर था अर्थात सिंधु सभ्यता का जो नगर था प्यारे दोस्तों, वो दो भागों में बटा हुआ था। और दो भागों में कौन से कौन से, पहला जो भाग है यहाँ पर जो पहला भाग माना जाता है प्यारे दोस्तों, वो पहला भाग कौन सा माना जाता है? पहला भाग माना जाता है कौन सा? दुर्ग टीला। और ये दूसरा भाग माना जाता है कि यहाँ पर दुर्ग टीला और दूसरा भाग कौन सा माना जाता है? पूर्वी टीला। और इसको पश्चिमी टीला भी कहते हैं, इसको उच्च टीला भी कहते हैं। यहाँ पर प्रशासनिक वर्ग निवास किया करता था, जबकि दूसरे टीले पर कौन? निम्न वर्ग या निम्न टीला भी कहा जाता है, जहाँ पर सामान्य जनता निवास करती थी। आगे बात करें, आगे बात करें मेरे दोस्तों तो क्या सिचुएशन आ जाती है कि यहाँ पर जो हम देख रहे हैं ये स्ट्रक्चर के बाद से देखें तो ये जो सिचुएशन देख रहे हैं प्यारे दोस्तों, अब यहाँ पर थोड़ा सा हड़प्पा के लिए हमने ये देखा था, कौन से स्थल के लिए देखा था भाई? हड़प्पा जब इसका नाम रख ही दिया था हमने, तो यहाँ से थोड़ा सा मैं यहाँ पर एक चीज ऐड कर देता हूँ हड़प्पा का, और हड़प्पा के बारे में हम जानकारी प्राप्त करने लग जाते हैं। ठीक है प्यारे दोस्तों, अब देखिएगा ये सारी जानकारी हो जाती है। ठीक है, कल के क्या देखा था, चलो।
ये हड़प्पा के लिए, ठीक है, हड़प्पा स्थल जो था थोड़ा सा ये दुर्ग टीला कहा गया इसको, तो दुर्ग टीला कहा गया। इसके पश्चात हमने देखा था, इसके कुछ विशेषताएं देखी थी, कुछ विशेषताओं के पश्चात हमने देखा था इसके लिपि के बारे में देखा था, sindhu ghati sabhyata की लिपि, ये मुद्राएं वगैरह, ये लिपि वगैरह, ये, ये एक अलग अलग चीज़ें देखी थी। यहाँ पर एक मुद्रा जो टूटी हुई है, एक कोना टूटा हुआ है इस मुद्रा का, क्या एक मुद्रा का टूट कोना टूटा हुआ है, सारी चीज़ें देख ली थी। और ये अभी की बात करी हमने, ठीक है। चलो थोड़ा सा हम बात करते हैं, हम बात करते हैं प्यारे दोस्तों, सबसे पहले यहाँ से लेते हैं, देखिएगा यहाँ से, ठीक है। अब हम नाम देते हैं इसको हड़प्पा। कौन सी सभ्यता प्यारे दोस्तों? हड़प्पा सभ्यता नाम दे देते हैं। कौन सी? हड़प्पा। कौन सी प्यारे दोस्तों? हड़प्पा सभ्यता, ठीक है। इसके बारे में पढ़ रहे हैं हम, हड़प्पा सभ्यता के बारे में पढ़ रहे हैं प्यारे दोस्तों, ठीक है। अब हड़प्पा सभ्यता के बारे में पढ़ रहे हैं, हड़प्पा सभ्यता के बारे में जानकारियां प्राप्त कर रहे हैं। कौन सी सभ्यता के बारे में? हड़प्पा सभ्यता के बारे में जानकारियां प्राप्त। चलिएगा एक मिनट भाई, तो चलिएगा एक मिनट, चलिए कौन सी सभ्यता के बारे में जानकारी प्राप्त कर रहे हैं हम? हड़प्पा सभ्यता के बारे में। किसके बारे में? हड़प्पा सभ्यता के बारे में हम जानकारी प्राप्त कर रहे हैं प्यारे ये ठीक है। चलिएगा अब बात करने जा रहे हैं हम हड़प्पा सभ्यता की बात कर रहे हैं। हड़प्पा सभ्यता की सर्वप्रथम कहा जाता है कि यहाँ पर ये कहाँ है, सबसे पहले देखिएगा इसकी बात करने जाते हैं तो देखिएगा प्यारे दोस्त यहाँ पर सिचुएशन क्या है इसकी। सबसे पहले तो इसकी लोकेशन क्या है, लोकेशन देखने के लिए क्या करेंगे हम, ये कहाँ पर है प्यारे दोस्तों, ये जो देखने को मिलती है हमें, ये मिलती है पंजाब प्रांत। पंजाब प्रांत कौन सा वाला पंजाब प्रांत भाई? पंजाब दो भागों में विभाजित हो गया था हमारा, जब भारत स्वतंत्र हुआ तो पंजाब दो भागों में विभाजित हो गया था। तो इसकी जो लोकेशन देखने को मिलती है प्यारे दोस्तों वो कहाँ पर मिलती है? पंजाब प्रांत। और पंजाब प्रांत कहाँ का? पाकिस्तान वाला। कहाँ पर ये स्थित कहाँ है?
स्थित कहाँ स्थित है? स्थित कहाँ ये? ये है पंजाब प्रांत में। कहाँ पर है? पंजाब प्रांत में। कहाँ पर है भाई? पंजाब प्रांत में। पंजाब प्रांत कहाँ का? ये पाकिस्तान वाला। कौन सा है भाई? पाकिस्तान वाला पंजाब प्रांत के साहिवाल जिले में। कहाँ पर? साहिवाल जिले में। साहिवाल जिले में। कौन से जिले में है ये? साहिवाल जिले में। पंजाब प्रांत के साहिवाल जिले में स्थित है। वर्तमान में जब देखा जाए इसे तो कहाँ पर है भाई ये? पंजाब प्रांत के साहिवाल जिले में स्थित है। कौन सी सभ्यता है प्यारे दोस्तों? ये आपकी हड़प्पा सभ्यता। हड़प्पा सभ्यता के साथ ही बात करें तो यहाँ पर क्या सिचुएशन देखने को मिलती है? यहाँ पर जो सिचुएशन देखने को मिलती है प्यारे दोस्तों, इसकी खोज अब बात करें तो ये तो हो गई आपके लोकेशन सामने आ जाती है। इसकी खोज की बात करें, किसकी बात करें? इसकी खोज, इसकी खोज किसके द्वारा की गई थी? इसकी खोज दयाराम, इसके द्वारा दयाराम साहनी के द्वारा की गई थी। किसके द्वारा की गई भाई? दयाराम साहनी के द्वारा की गई। और दयाराम साहनी ने इसकी खोज कब की थी प्यारे दोस्तों? 1921 में की थी। कब की थी? 1921 ईस्वी में की थी। कब की थी भाई? 1921 ईस्वी में हड़प्पा सभ्यता या हड़प्पा नगर की खोज की थी। ये दयाराम साहनी के द्वारा की गई थी। इसके बाद नेक्स्ट बात करें तो खोज कर ली जाती है। और ये कहाँ पर, कौन सी नदी के किनारे बात करें, नदी की बात करें प्यारे दोस्तों तो नदी कौन सी यहाँ पर? नदी रावी नदी के तट पर। कौन सी नदी के तट पर? रावी नदी के तट, तट पर है। कौन से तट पर है भाई? रावी नदी के बाएं तट पर। ये ध्यान रखना है, राय रावी नदी के, रावी नदी के बाएं तट पर, बाएं तट पर, ठीक है, बाएं तट पर। कहाँ पर खोज की गई थी भाई? इसकी रावी नदी के बाएं तट पर खोज की गई थी। और रावी नदी का जो बायां तट है यहाँ पर खोज की जाती है। कौन सी सभ्यता की प्यारे दोस्तों? हड़प्पा सभ्यता की। इसके बारे में कहा जाता है कि इसका जो उत्खनन है वो उत्खनन दो बार किया जाता है। क्या किया जाता है? नेक्स्ट जो बात करें हम तो उत्खनन की बात करें। किसकी बात करें? उत्खनन। किसकी बात करें भाई? उत्खनन। उत्खनन जो किया जाता है प्यारे दोस्तों, उत्खनन दो बार किया जाता है। कितनी बार किया जाता है भाई? उत्खनन दो बार किया जाता है। कितनी बार होता है? दो बार होता है। दो बार जो फर्स्ट बार उत्खनन होता है, फर्स्ट बार जो उत्खनन होता है प्यारे दोस्तों वो करवाया जाता है माधव स्वरूप वत्स के द्वारा। किसके द्वारा किया करवाया जाता है भाई? माधव स्वरूप वत्स के द्वारा। किसके द्वारा? माधव स्वरूप, माधव स्वरूप वत्स के द्वारा। किसके द्वारा? माधव स्वरूप वत्स के द्वारा ये उत्खनन करवाया जाता है। ये कब करवाया जाता है प्यारे दोस्तों? माधव स्वरूप वत्स के द्वारा ये उत्खनन करवाया जाता है। कब करवाया जाता है? ये 26 में करवाया जाता है, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ छब्बीस में करवाया जाता है। कब करवाया जाता है? 1926 में उत्खनन दो बार करवाया। इसका पहली बार जो उत्खनन करवाया गया वो कब करवाया गया भाई? माधव स्वरूप वत्स के द्वारा। और सेकंड बार जो उत्खनन करवाया गया वो करवाया गया मार्टिमर, मार्टिमर व्हीलर द्वारा, मार्टिमर, मार्टिमर व्हीलर द्वारा। किसके द्वारा? एक मिनट, मार्टिमर व्हीलर द्वारा, मार्टिमर व्हीलर द्वारा करवाया गया 1946 ईस्वी में। कब करवाया गया भाई? 1946 ईस्वी में मार्टिमर व्हीलर के द्वारा इसका दूसरी बार उत्खनन करवाया जाता है। क्या करवाया जाता है भाई? दूसरी बार उत्खनन मार्टिमर व्हीलर के द्वारा करवाया जाता है। कौन सी सभ्यता का? हड़प्पा सभ्यता का। तो ये जानकारी समझ में आई होगी इसकी खोज किसके द्वारा की गई। सबसे पहले तो ये कहाँ पर पड़ती है? ये पंजाब के साहिवाल जिले में पड़ती है। कहाँ पर पड़ती है? पंजाब पाकिस्तान के साहिवाल जिले में पड़ती है। इसका उत्खनन किसके द्वारा करवाया गया? इसका उत्खनन दो बार हुआ भाई, दो बार। पहली बार जो करवाया गया माधव स्वरूप वत्स के द्वारा करवाया गया, दूसरी बार जो वत्स उत्खनन करवाया गया मार्टिमर व्हीलर के द्वारा करवाया जाता है। कब करवाया जाता है? दूसरी बार 1946 में करवाया जाता है, पहली बार 1926 में करवाया जाता है। इस तरीके से ये सभ्यता अस्तित्व में आ जाता है। आपकी, आपकी सभ्यता कहा जाता है कि इसके कुछ उपनाम भी रखे जाते हैं। इसके, इसके हड़प्पा के उपनाम की बात कर रहा हूं मैं। इसके उपनाम किसके प्यारे दोस्तों? हड़प्पा के उपनाम रखे जाते हैं। और हड़प्पा के उपनाम क्या रखे गए हैं प्यारे दोस्तों, ये ध्यान रखना है आपको। पहला उपनाम जो देखने को मिलता है वो निकला मिलता है तोरण द्वार। इसको क्या कहा गया है? तोरण, तोरण द्वार भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसे? तोरण द्वार कहा जाता है। हड़प्पा सभ्यता को किस नाम से जाना जाता है भाई? तोरण द्वार के नाम से भी जाना जाता है। तोरण द्वार का मतलब प्रारंभिक दरवाजा, यानी कि पहली बार जब स्थल खोजा गया, पहला स्थल खोजा गया, जिस प्रकार से आपको पता है कि दुल्हन के घर में दूल्हा प्रवेश करता है तो सबसे पहले तोरण मारना पड़ता है। तो यहाँ पर सबसे पहले खोजी गई जो सभ्यता थी वो कौन सी थी? हड़प्पा था। ये पहला स्थल था। इस कारण क्या कहा गया? इस कारण इसे कहा गया कि क्या इसे तोरण द्वार माना गया। क्या माना गया? इसका नाम क्या रख दिया? तोरण द्वार रख दिया गया। समझ में आया प्यारे साथियों? इसी के साथ इसका दूसरा उपनाम देखने को मिलता है, इसे अर्ध औद्योगिक, अर्ध औद्योगिक नगर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? दूसरा, दूसरा जो उपनाम देखने को मिलता है इसका, ये मिलता है प्यारे दोस्तों अर्ध औद्योगिक नगर। कौन सा? अर्ध औद्योगिक औद्योगिक नगर औद्योगिक नगर देखने को मिलता है। क्या मिलता है प्यारे दोस्तों? अर्ध औद्योगिक नगर, अर्थात ये पूरा उद्योग की दृष्टि से पूरा महत्वपूर्ण नहीं था, तो इस कारण से अर्ध औद्योगिक नगर की संज्ञा दी जाती है। कौन से कौन से इसको प्यारे दोस्तों स्थल को? हड़प्पा स्थल को, हड़प्पा स्थल को अर्ध औद्योगिक नगर की संज्ञा भी दी जाती है। तो ये सारी जानकारी सबसे पहले हमने क्या देखी, पंजाब प्रांत में स्थित है, साहिवाल जिले में, कहाँ पर? पाकिस्तान में स्थित है। कौन सी, किसने? दयाराम साहनी ने 1921 में इस स्थल की खोज की पूर्णतया। वैसे कुछ चीजें अपन कल भी देख चुके थे किस प्रकार से बर्टन बंधुओं ने इसके बारे में बताया था पहली बार, वो सारी चीजें हम पिछली क्लास में देख चुके थे। इसके बाद इसकी खोज जो की गई रावी नदी के तट पर, बाएं तट पर की गई थी। उत्खनन का कितने बार? दो बार करवाया गया, माधव स्वरूप वत्स और मार्टिमर व्हीलर के द्वारा करवाया गया। इसे तोरण द्वार और औद्योगिक नगर भी कहा जाता है। ये सारी चीजें आपको देखने को मिल जाएगी। हड़प्पा में कहा जाता है कि सर्वप्रथम जो जानकारी दी गई थी वो चार्ल्स मेसन के द्वारा दी गई थी। किसके द्वारा दी गई थी? चार्ल्स मेसन के द्वारा 1926 में दी गई थी। और ये जानकारी देने के पश्चात कहा जाता है कि इसके द्वारा चार्ल्स मेसन ने इसको, उसके बाद किसने? कनिंघम ने दी थी। इसकी जानकारी दूसरी बार किसने दी थी? कनिंघम के द्वारा दी गई थी। और कनिंघम को क्या माना जाता है प्यारे दोस्तों? हमारे पुरातात्विक विभाग का जनक माना जाता है, या फिर बाद में इसके, इसका नाम बदलकर पुरातात्विक विभाग के, भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना इसके द्वारा की गई। थोड़ा सा ध्यान रख लेना, मेरे को ध्यान आ गया तो मैं बता देता हूं मैं एक स्लाइड में। देखिएगा, भारतीय पुरातत्व विभाग, ये उत्खनन वगैरह का जो कार्य किया जाता है ये किसके द्वारा किया जाता है? भारतीय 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 पुरातत्व विभाग। और भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना की स्थापना जो की गई थी प्यारे दोस्तों, कब की गई थी? उन्नीस सौ अठारह सौ इकसठ, अठारह सौ अठारह सौ इकसठ में किसके द्वारा? कनिंघम के द्वारा की गई थी। किसके द्वारा? कनिंघम के द्वारा की गई थी। किसके द्वारा? कनिंघम के द्वारा की गई थी। और इसका नाम बदलकर क्या, इसका नाम बदलकर, इसका नाम बदलकर क्या कर दिया? भारतीय भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण सर्वेक्षण विभाग, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग कब कर दिया प्यारे दोस्तों? 1902 में कर्जन के द्वारा किया गया। किसके द्वारा? लॉर्ड लॉर्ड कर्जन के द्वारा। किसके द्वारा? लॉर्ड कर्जन के द्वारा 1902 में इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया? इसका नाम बदलकर भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण विभाग कर दिया गया था। कब किया गया था? इसमें सर्वेक्षण को जोड़ दिया गया था। किसको जोड़ दिया गया था भाई? पहले सर्वेक्षण नहीं था तो भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना किसके द्वारा? कनिंघम के द्वारा अठारह सौ इकसठ में की गई थी। इसे इस कारण कनिंघम को क्या कहा जाता है? भारतीय पुरातत्व कनिंघम को, किसको? कनिंघम, कनिंघम को भारतीय पुरातत्व विभाग विभाग का जनक कहा जाता है, कहा जाता है। क्या कहा जाता है भाई? भारतीय पुरातत्व विभाग का जनक किसको कहा जाता है? कनिंघम को कहा जाता है। किसको कहा जाता है भाई? लॉर्ड कनिंघम को कहा जाता है। भारतीय पुरातत्व विभाग का जनक किसको कहा जाता है? ये ध्यान रखना है आपको, नोट लगाकर इसको लिख लेना, पूछा जा सकता है आपसे, ठीक है। ये मोस्ट और इम्पोर्टेंट जानकारी प्यारे दोस्तों आपके लिए ये पूछी जा सकती है और आपको महत्वपूर्ण लगाकर लिख लेना है, आपको स्टार लगा लेना है इसको, ठीक है, स्टार लगा के लिख लेना, ठीक है, याद रह जाएगा। चलिएगा आगे चलते हैं भाई, क्या सिचुएशन आती है? सिचुएशन ये आती है प्यारे दोस्तों, क्या सिचुएशन आती है? सिचुएशन ये आती है कि यहाँ पर कई प्रकार की और भी जानकारी मिलती है। चलो आगे बढ़ते हैं। हाँ देखिएगा, तो ये हमने कल चित्र देखा था, ये सेम चित्र ये किस पर लागू होता है भाई? ये पूरा का पूरा लागू होता है हड़प्पा पर। इस पर हम सिंधु की जानकारी प्राप्त कर रहे थे। sindhu ghati sabhyata के अंतर्गत पहला जो नगर खोजा गया था उसी के चित्र के बारे में हम कल जानकारी प्राप्त की थी, और वो कौन सा स्थल? हड़प्पा स्थल, ठीक है। हड़प्पा स्थल का जो नगर नियोजन था वो नगर नियोजन कितने भागों में बांटा गया था भाई? नगर नियोजन दो भागों में बटा हुआ था। कितने भागों में बटा हुआ था? दो भागों में बटा हुआ था। पहला जो दुर्ग टीला कहलाता है, दूसरा पहला दुर्ग टीला कहलाता है, दूसरा जो है क्या कहलाता है? पश्चिमी पूर्वी टीला कहलाता है। इसे दुर्ग टीला भी कहते हैं, इसे पश्चिमी टीला कहते हैं, इसे उच्च टीला भी कहते हैं, इसे प्रशासनिक टीला भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर प्रशासनिक वर्ग निवास किया करता था। इसकी बाद बात करें प्यारे दोस्तों दूसरे की सामान्य जनता के लिए यहाँ पर दूसरा टीला हुआ करता था और सामान्य जनता इस पर निवास किया करती थी। ये देखिए, ये प्रशासनिक टीला, ये पश्चिमी टीला, यहाँ पर पश्चिमी वर्ग लिए, यहाँ मजदूरों के लिए बैरक बनाए गए थे। यहाँ पर क्या अन्नागार मिले थे प्यारे दोस्तों, ये बड़े बड़े बारह अन्नागार मिले थे। मैं आपको बताता हूँ किस प्रकार से यहाँ का नगर और अन्नागार का फोटो बताता हूँ मैं आपको, देखिएगा क्या कंडीशन है यहाँ पर अन्नागार का, मैं बताता हूँ भाई। चलिए आपको।
चलिएगा, ये जो देख रहे हैं प्यारे दोस्तों, ये आपका अन्नागार है। एक लाइन में छः, दूसरी लाइन में छः, ये विशाल अन्नागार जो देखने को मिले हैं वो यहीं पर देखने को मिले। ले एक दो एक दो चार पाँच और छः हो गए। एक एक दो तीन चार पाँच और छः, छः हो गए। और छः ही इसके पीछे वाली लाइन में बने हुए हैं। एक दो, ऐसे गिनने में नहीं आ रहे, थोड़ा स्पष्ट फोटो नहीं आ रहा है भाई। इसी तरीके से छः इधर और छः इधर, दो पंक्तियों में बने हुए हैं। कितनी पंक्तियों में बने हुए हैं भाई? दो इधर, छह इधर और छह इधर, दो पंक्तियों में बने हुए ये विशाल अन्नागार माना जाता है। और ये हड़प्पा की सबसे बड़ी इमारत भी मानी जाती है। क्या मानी जाती है भाई ये? हड़प्पा की। कहाँ की? हड़प्पा, हड़प्पा सभ्यता की, हड़प्पा, हड़प्पा स्थल, हड़प्पा स्थल की सबसे बड़ी इमारत, सबसे सबसे बड़ी इमारत, इमारत, ठीक है। और वो क्या है? आपके अन्नागार है। क्या ये अन्नागार है भाई? ये क्या है? अन्नागार, अन्नागार। कितने टोटल? बारह है। कितने हैं? छः छः की पंक्तियों में। कितने? छः छः, दो पंक्तियों में। कितने पंक्तियों में है? दो पंक्तियों में है। कितनी पंक्तियों में भाई? दो पंक्तियों में है ना, दो लाइनों में बने हुए हैं। ये छह इधर है, छह इसके पीछे वाले ये भाग है जो ये छह बने हुए हैं प्यारे दोस्तों। तो ये हड़प्पा की सबसे बड़ी इमारत मानी जाती है प्यारे दोस्तों। ये अन्नागार है, अर्थात अनाज भरने के काम में लिए जाते थे। किसके काम में लिए जाते थे भाई? ये अनाज भरने के काम में लिए जाते थे। ये विशाल अन्नागार है। इसी के साथ बात कर रहे हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट जो हमने देखा था प्यारे दोस्तों, ये ये विशाल इस का क्या है प्यारे दोस्तों, ये जो दुर्ग है, ये दुर्ग टीला है, ये सामान्य जनता इधर निवास किया करती थी। ये इसका स्नानागार है, ये इसका स्नानागार देखने को मिल रहा है। यहाँ पर ये लोग निवास स्नान किया करते थे। क्या किया करते थे यहाँ पर? लोग स्नान किया करते थे, लोग स्नान किया करते थे कहाँ पर? इस स्थान पर। ये स्नानागार है, ये बगल में कपड़े बदलने के लिए कुछ कमरे वगैरह बनाए गए हैं इसी प्रकार से, ठीक है। और नेक्स्ट बात करें, देखिएगा अब यहाँ से क्या क्या और जानकारी मिलती है। यहाँ से मकान जो बने हुए थे, किसके बने हुए थे भाई? ये मकान कच्ची ईंटों के बने हुए थे। किसके बने हुए थे? मकान कच्ची ईंटों के बने हुए थे। और कच्ची ईंटों के साथ साथ प्यारे साथियों, यहाँ पर मकान तो कच्ची ईंटों के बने हुए थे, लेकिन नालियाँ पक्की ईंटों के बनी हुई थी। नाली व्यवस्था भी थी। नालियाँ किसकी बनी हुई थी? पक्की ईंटों की बनी हुई थी। यहाँ की सड़कें समकोण पर काटती थी। हमने देखा किस तरीके से देखा था, के माध्यम से देखा था। यहाँ पर देखिएगा ये सड़कें ये जो हुआ करती थी प्यारे दोस्तों, ये जो सड़कें थी ये मुख्य सड़क थी। क्या थी ये? मुख्य सड़क हुआ करती थी। कौन सी सड़क थी ये? ये मुख्य सड़कें हुआ करती थी। यहाँ पर नगर का प्रवेश द्वार पूर्व दिशा में हुआ करता था। पूर्व पूर्व दिशा पूर्व दिशा में नगर का प्रवेश द्वार हुआ करता था। नगर का प्रवेश द्वार क्या हुआ करता था? प्रवेश द्वार। ठीक है प्यारे दोस्तों, नगर का प्रवेश जो हुआ करता था ये पूर्व दिशा में हुआ करता था। और यहाँ पर आर सैंतीस, ये यहाँ पर किस ये जानकारी मिली हमें? यहाँ पर जानकारी हमें मिलती है प्यारे दोस्तों, अर्थात ऐसे स्थल जहाँ पर किसकी कब्र की जानकारी मिलती है, आर सैंतीस कब्र मिली है, एच आकार की कब्रें भी यहाँ से मिली है। इसके बाद बात करें प्यारे साथियों, चलिएगा, ये सामान्य टीला हुआ करता था। यहाँ से हमें नाव की जानकारी भी मिली। किसकी जानकारी मिली भाई? कुछ नावों की जानकारी भी मिली है। क्या बनी हुई है यहाँ पर? कुछ नावों की जानकारी भी मिली है। ठीक है, ये नावें भी बनी हुई थी यहाँ पर। क्या है, इस नदी में जो परिवहन का साधन था ये क्या हुआ करती थी? नाव हुआ करती थी। नाव की जानकारी भी हमें मिली है। ये नदी में नाव चल रही है और नाव की जानकारी भी हमें प्राप्त होती है। कौन सी सभ्यता से? हड़प्पा सभ्यता से। ये एक स्थान पर कहा जाता है। यहाँ पर चावल या जो साफ करने, जो साफ करने के लिए कुछ महिलाएं बैठी थी जो साफ करने का कार्य किया करती, जो साफ करने का कार्य किया करती थी। गेहूं और जौ की खेती हुआ करती थी और ये अन्न भंडार के लिए उन अन्नागारों का प्रयोग किया करते थे। इनके दरवाजे जो है प्यारे दोस्तों, घरों के दरवाजे गलियों में खुला करते थे। किधर खुला करते थे? घरों के दरवाजे गलियों में खुला करते थे। चलिएगा, यहाँ पर और क्या क्या बातें की थी हमने प्यारे साथियों? ये लिपि की बात की थी, तो यहाँ पर हम देखते हैं एक चीज और देख लेते हैं, कुछ विशेषताएं और महत्वपूर्ण जो जानकारियां हैं वो भी देख लेते हैं इसके बारे में। देखिएगा, सबसे पहले बात करें यहाँ पर घरों के दरवाजे, किसके? घरों के दरवाजे, घरों के दरवाजे गलियों में खुला करते थे। मुख्य सड़क की ओर न खुलकर, न खुलकर किधर खुलते थे? गलियों में, गलियों में खुलते थे। इधर खुलते थे भाई, मुख्य सड़क की ओर ना खुलकर गलियों में खुला करते थे। और दूसरी बात करें, नेक्स्ट बात करें, नेक्स्ट बात जो करें प्यारे दोस्तों, यहाँ की जो जानकारी मिलती है हमें, यहाँ एक सींग वाले गेंडे के अवशेष मिले। क्या मिले हैं यहाँ पर? एक सींग वाले, यहाँ से एक सींग वाले, एक सींग वाले, एक सींग वाले गेंडे के अवशेष मिले हैं, अवशेष मिले हैं। एक सींग वाले गेंडे के अवशेष मिले हैं। कहाँ से मिले हैं भाई? ये हड़प्पा से हमें ये जानकारी प्राप्त होती है। इसी के साथ बात करें, एक सींग वाले गेंडे के अवशेषों में यहाँ से प्राप्त होते हैं। उसी के बाद बैल के अवशेष मिले हैं, लेकिन गाय के अवशेष नहीं मिले, ये हमने कल बात की थी। पीपल वृक्ष के अवशेष मिले, किसके? पीपल, पीपल वृक्ष के अवशेष मिले। क्या मिले हैं? पीपल वृक्ष के अवशेष भी हमें यहाँ से मिलते हैं। किसकी जानकारी मिलती है भाई? यहाँ से पीपल वृक्ष की जानकारी भी हमें प्राप्त होती है। कौन से वृक्ष की? पीपल वृक्ष की जानकारी हमें यहाँ से प्राप्त होती है। अर्थात यहीं से स्वास्तिक चित्र मिला है। क्या मिला है यहाँ से? स्वास्तिक। यहाँ से क्या मिला है? स्वास्तिक चित्र मिला है। क्या मिला है? स्वास्तिक चित्र जो बना होता है इस तरीके का, ये स्वास्तिक का चित्र मिला है। क्या मिला है भाई हमें? स्वास्तिक का चित्र मिला है। इस तरीके का बना हुआ स्वास्तिक का चित्र मिला है। ये जो है स्वास्तिक का चित्र मिला है, जो हमारे भारतीय संस्कृति में इसको शुभ माना जाता है। क्या माना जाता है भाई? शुभ माना जाता है। तो स्वास्तिक का चित्र भी हमें यहाँ से देखने को मिलता है। और बात करें, नेक्स्ट बात करें प्यारे दोस्तों, यहाँ के, यहाँ से स्त्री के गर्भ से, स्त्री के गर्भ से एक पौधा निकला हुआ दिखाया गया है। क्या दिखाया गया है? एक पौधा निकलता हुआ दिखाया गया है, जिसके बारे में कहा जाता है कि ये मातृ देवी या फिर पृथ्वी देवी की प्रतिमा है। एक, एक महिला के गर्भ से पौधा निकला हुआ दिखाया गया है, दिखाया गया है, जो पृथ्वी देवी या पृथ्वी देवी या उर्वरा देवी उर्वरा उर्वरा देवी की प्रतिमा प्रतीत होती है, प्रतीत होती है। क्या माना जाता है भाई इसे? उर्वरा देवी की प्रतिमा प्रतीत होती है, अर्थात इसे उर्वरा देवी कहा जाता है। क्या कहा जाता है भाई? एक जो यहीं से प्यारे दोस्तों एक गर्भ, गर्भस्थ स्त्री यानी कि स्त्री है, स्त्री के तरीके से गर्भ धारण किया हुआ है और ये गर्भ से क्या एक पौधा निकला हुआ दिखाया गया है। क्या दिखाया गया है भाई? एक पौधा निकला हुआ दिखाया गया है, जिसे क्या कहा जाता है? मातृ देवी या पृथ्वी देवी की प्रतिमा मानी जाती है भाई। इस तरीके से एक पौधा दिखाया गया है प्यारे दोस्तों, तो ये इस तरीके से यहाँ पर दर्शाया गया है, तो इसे पृथ्वी देवी या किसकी, उर्वरा देवी की प्रतिमा माना जाता है। किसकी प्रतिमा माना जाता है भाई? उर्वरा देवी की प्रतिमा माना जाता है। और बात करें यहाँ से कांसे के दर्पण प्राप्त हुए, यहाँ से कांसे, किसके? कांसे के दर्पण प्राप्त हुए। क्या प्राप्त हुए प्यारे दोस्तों? कांसे के दर्पण प्राप्त हुए हैं, कांसे के दर्पण प्राप्त हुए हैं। कहाँ से? हड़प्पा से। क्या प्राप्त हुए? प्राप्त हुए हैं, ठीक है, कांसे के दर्पण प्राप्त हुए हैं। कहाँ से? हड़प्पा सभ्यता से कांसे के दर्पण भी हमें देखने को मिलते हैं। ये सारी जानकारियां हमें कहाँ से मिलती है प्यारे दोस्तों? हड़प्पा सभ्यता से हमें मिलती है। सैंधव सभ्यता की जो मोहरें थे प्यारे दोस्तों, वो कहा जाता है कि ये सेल खड़ी से बनी हुई थी। किससे बनी हुई थी? सैंधव सभ्यता की जो मोहरें हैं वो कहाँ किससे बनी होती थी? सैंधव सभ्यता की मोहरें, सैंधव, सैंधव सभ्यता की मोहरें सेलखड़ी, इस सेलखड़ी से बनी, स्टेटाइट, क्या बोलते भाई? स्टेटाइट, स्टे, स्टेटाइट, स्टेटाइट से बनी, बनी होती थी। किससे बनी होती थी भाई? सेलखड़ी से बनी होती थी या स्टेटाइट से बनी होती थी। ये हमें जानकारी कहाँ से मिलती है? यहाँ से जानकारी। और देखें, यहीं से हमें जानकारी मिलती है प्रसादन मंजूषा, प्रसादन मंजूषा, प्रसादन मंजूषा की जानकारी मिलती है। किसकी? प्रसादन मंजूषा की।
जानकारी मिलती है, जानकारी मिली है। यानी प्रसाधन मंजूषा क्या होगी? मेकअप पेटी या मेकअप बॉक्स। क्या हो जाएगा प्यारे दोस्तों? मेकअप या श्रृंगारदानी। क्या कहेंगे आप? श्रृंगार पेटी। क्या? श्रृंगार पेटी। अर्थात महिलाएं अभी भी श्रृंगार करती है, उस जमाने भी श्रृंगार किया करती थी। उस जमाने में भी क्या किया करती थी भाई? श्रृंगार किया करती थी। श्रृंगार प्रधान सभ्यता मानी जाती है। महिलाएं उस जमाने में भी श्रृंगार किया करती थी। इस कारण कहा जाता है कि यहाँ से मेकअप बॉक्स मिला है। मेकअप बॉक्स या प्रसाधन मंजूषा की जानकारी भी हमें यहाँ से मिलती है। ठीक है, कहाँ से? हड़प्पा के स्थल से या हड़प्पा नामक स्थान से हमें ये जानकारी मिलती है। ये सारी चीजें देखने के पश्चात कहा जाता है यहाँ पर मानव के साथ, किसके साथ प्यारे दोस्तों? मानव के साथ बकरे को दफनाने के साक्ष्य भी मिले हैं। क्या? किसके साथ? मानव के साथ। यहां से क्या मिले हमें? यहां से, यहां से मानव के साथ, मानव के साथ बकरे को, किसको प्यारे दोस्तों? बकरे को दफनाने के साक्ष्य भी मिले हैं, के साक्ष्य मिले हैं। क्या मिले प्यारे दोस्तों? अर्थात मानव बकरे के साथ दफनाया गया था। क्या? यानी कि मनुष्य किसके साथ दफनाया गया था प्यारे दोस्तों? मनुष्य मानव जो है बकरे के साथ दफनाया गया था। अर्थात एक तरफ बकरे को बैठाया गया, दिखाया गया और दूसरी तरफ मानव का कंकाल। इस तरीके से एक तरफ बकरा और दूसरी तरफ कौन? ये बकरा बना दिया आपने, और ये देखिएगा बकरा ये इस तरीके से, और लगा दिए मानव और बकरे का कंकाल यहाँ पर देखने को मिलता है। साथ में मानव और बकरे का कंकाल एक साथ मिला है। वो कौन सी सभ्यता से मिला है प्यारे दोस्तों? ये हड़प्पा सभ्यता से मिला है। और बात करें, सर्वाधिक अलंकृत मोहरें हड़प्पा से मिली है। कहाँ से मिली भाई? सर्वाधिक अलंकृत मोहरें वो कहाँ से मिलती है? सर्वाधिक, सर्वाधिक अलंकृत, अलंकृत, सर्वाधिक अलंकृत, अलंकृत मोहरें कहाँ से मिली है? हड़प्पा से मिली है। कहाँ से मिली है? हड़प्पा से मिली है। ठीक है दोस्तों, सर्वाधिक अलंकृत मोहरें हमें हड़प्पा से मिलती है या हड़प्पा सभ्यता से हमें इसकी जानकारी मिलती है। ठीक है, तो ये सारी चीजें हमें कहाँ से प्राप्त होती है प्यारे दोस्तों? हड़प्पा सभ्यता से हमें जानकारी प्राप्त होती है। ये देखिएगा, इस लिपि की बात करें तो लिपि की हमने कल चर्चाएं की थी, लिपि की जानकारी प्राप्त की। तो लिपि के बारे में हमने देखा था कि यहाँ की जो लिपि है प्यारे दोस्तों कैसी थी, यहाँ की जो लिपि है वो कैसी थी प्यारे दोस्तों, चित्राक्षर। कौन सी चित्राक्षर लिपि थी, जिसे भाव चित्राक्षर लिपि भी कहा गया। क्या कहा गया भाई? भाव चित्रात्मक लिपि भी कहा गया, जिसके मूल अक्षर चौसठ बताए गए, जो दाएं से बाएं, सॉरी बाएं से दाएं, दाएं से बाएं लिखी जाती है। इसी को कहा जाता है सर्पिलाकार लिपि कहा जाता है, गोमूत्री लिपि कहा जाता है, बृष्टोभेदन कहा जाता है, बृष्टोभेदस कहा जाता है, पृष्ठोभेदम कहा जाता है। इसका पढ़ने का सर्वप्रथम जो प्रयास है वो किसके द्वारा किया गया है? ये वेडेन महोदय के द्वारा किया गया है। लेकिन ये भारतीय नहीं थे, लेकिन भारतीय ने भी इसको पढ़ने का प्रयास किया है। वो कौन थे? नटवर झा। कौन थे भाई? नटवर झा के द्वारा इसका प्रयास किया गया है, जो दोनों की दोनों क्या होते हैं प्यारे दोस्तों? असफल होते हैं, इसको पढ़ने में असफल होते हैं दोनों व्यक्ति। अर्थात इसको पढ़ने में क्या हुए? दोनों व्यक्ति असफल हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं भाई? सिंधु सभ्यता में जो लिपि प्राप्त हुए हैं यहाँ पर इन दोनों को पढ़ने में असफल हो जाते हैं। यहाँ से बात करें, देखिएगा और क्या क्या जानकारी मिलती है हमें। देखिए प्यारे साथियों, देखिएगा ये लिपि देखी थी अपन ने, ये स्नानागार था, ये मोहरें थी और ये मोहरों के ऊपर कुछ लिपि लिखी हुई थी। क्या लिखी हुई थी भाई? यहाँ से मोहरों के ऊपर कुछ लिपि लिखी हुई थी। ये एक सींग वाला बैल मोहर के ऊपर लिखा हुआ है। ये क्या है? मोहर है। ये ये क्या है? पूरी एक मोहर है प्यारे दोस्तों, ये एक मोहर है। क्या ये मोहर है? एक मोहर, ये ये इसी का चित्र ये है, ये भी मोहर है। ये नर्तकी की मूर्ति, ये भी एक मोहर है। और इस मोहर में कहा जाता है कि ये मोहर एक का एक कोना टूटा हुआ है, जिसमें एक तरफ गेंडा बना हुआ है, एक तरफ ये व्याघ्र बना हुआ है, एक तरफ हाथी बना हुआ है, नीचे दो हिरण बने हुए हैं। ये ऐसी जानकारी भी हमें यहाँ से मिलती है। ये लिपि को आज दिन तक कोई पढ़ नहीं पाया। ठीक है प्यारे दोस्तों, तो इसे पढ़ने में किसी को भी सफलता प्राप्त नहीं हुई है। ये सारी चीज, ये पूरा का पूरा नगर का चित्र देखने को मिलता है, sindhu ghati sabhyata का चित्र देखने को मिलता है प्यारे दोस्तों। कौन सी सभ्यता का? sindhu ghati sabhyata का चित्र देखने को मिलता है यहाँ से। ठीक है, ये सारी चीजें किसके हैं? sindhu ghati sabhyata की। और चीजें देखें तो यहाँ से और क्या जानकारी मिलती है, यहाँ से शौचालय की भी जानकारी मिलती है हमें। किसकी जानकारी प्राप्त हुई है यहाँ से? शौचालय, किसकी? शौचालय की भी शौचालय के अवशेष भी मिले। यहाँ से किसके अवशेष मिले? शौचालय के अवशेष भी मिले। क्या मिले भाई? शौचालय के अवशेष मिले हैं यहीं से। कहाँ से मिले भाई? हड़प्पा से शौचालय के अवशेष मिले। यहाँ काष्ठ की मंजूषा मिली है। क्या मिली है? काष्ठ, काष्ठ की पेटी, काष्ठ की पेटी यानी कि लकड़ी की पेटी। या फिर दोस्तों यहाँ से लकड़ी की पेटी भी मिली है। अर्थात ये अपने प्रयोग में किसका, लकड़ी का प्रयोग किया करते थे। तो यहाँ से किसकी, यहाँ से किसकी जानकारी मिलती है हमें? यहाँ से लकड़ी की पेटी या काष्ठ की पेटी की जानकारी भी हमें यहाँ से देखने को मिलती है। और बात करें, यहाँ से गधे की हड्डी मिली है। क्या मिली हमें? गधे की, किसकी प्यारे दोस्तों? गधे की हड्डी मिली है। क्या मिली है? गधे की हड्डी यहाँ से मिली है। अर्थात यहाँ से गधे की हड्डी मिली है। लेकिन कहा जाता है प्यारे दोस्तों कि जो अंत में जाकर इनके अधिक स्तरों की खुदाई की, घोड़े के अवशेष हमें कहीं से भी प्राप्त नहीं हुई है। लेकिन कहा जाता है बाद में जाकर घोड़े के अवशेष सभी स्थानों से प्राप्त हो गए थे। लेकिन sindhu ghati sabhyata से ऐसी मान्यता है कि घोड़े के अवशेष कहीं से प्राप्त नहीं हुए। और कहा जाता है बाद में और ये अवशेष है हर स्थान से इसके घोड़े के अवशेष हमें प्राप्त होने की जानकारी मिलती है। तो ये तो आपकी थी कौन सी हड़प्पा सभ्यता, और हड़प्पा सभ्यता के बारे में हमने पूरा विस्तृत जानकारी हमने प्राप्त कर ली। प्यारे दोस्तों कुछ और भी चीजें अगर रह गई तो मैं दिखा देता हूं आपको। ये देख लिया, चलिएगा प्यारे साथियों, ये बात कर रहे थे हम अभी थोड़ी देर पहले हमने बात की थी किसकी, ये स्वास्तिक चित्र, और स्वास्तिक चित्र की हमें जानकारी मिलती है ये इस तरीके से। यहाँ पर जो देखने को मिला था हमें स्वास्तिक चित्र मिला था। क्या मिला था भाई? स्वास्तिक का चित्र यहाँ पर देखने को मिला था। क्या चित्र देखने को मिला था भाई? स्वास्तिक का चित्र देखने को मिला था। ठीक है, देखिएगा स्वास्तिक का चित्र यहाँ पर देखने को मिला था। ये इस प्रकार से बना हुआ था प्यारे दोस्तों, जो शुभ माना जाता है हमारी भारतीय संस्कृति में। और यहाँ से कुछ मृदभांड मिले हैं। क्या मिले हैं? मृदभांड मिले हैं। ये टूटे फूटे सारे मृदभांड मिले हैं। कोई प्लेट बनी हुई है, कोई कटोरी बनी हुई है, कोई पीने के पाने के बिना हैंडल के मृदभांड मिले हैं। ये सारी चीजें किसकी? मिट्टी की बनी हुई है। ये सारे मृदभांड किससे मिले हैं हमें? किससे? मृदभांड यानी कि मिट्टी के बर्तन। क्या मृदभांड का मतलब क्या होता है? मिट्टी के बर्तन। क्या मिले हैं प्यारे दोस्तों? मिट्टी के बर्तन, मिट्टी के बर्तन प्राप्त हुए हैं, अर्थात यहाँ के लोग मिट्टी के बर्तनों का प्रयोग किया करता था। तो ये सारे मिट्टी के बर्तन हमें कहाँ से मिले हैं? हड़प्पा सभ्यता से मिले हैं। सारे के सारे जानकारी अभी थोड़ी देर पहले हमने स्वास्तिक का चित्र का बात की थी और ये स्वास्तिक का चित्र इस प्रकार से हमें देखने को यहाँ पर मिलता है प्यारे दोस्तों। तो ये सारी जानकारियाँ हमें प्राप्त कर ली, एक बार देख लें, पूरा का पूरा रिवाइज कर देता हूँ दो मिनट में। और देखिएगा यहाँ से हमने हड़प्पा सभ्यता ये sindhu ghati sabhyata प्रारंभ की थी और किस प्रकार से इसका चित्र देखने को मिलता है, यहाँ पर कहाँ कहाँ पर इसके साइट्स मिली है हमें, कहाँ कहाँ इसके स्थल देखने को मिले हैं, वो सारे के सारे स्थल इसमें हो जाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट पेज पर हमने बात की थी किस प्रकार से भारतीय इतिहास प्रारंभ किया था और भारतीय इतिहास के प्रारंभ करने के पश्चात sindhu ghati sabhyata की जॉन मार्शल ने अठारह सौ बीस में सर्वप्रथम जानकारी दी, लेकिन इसका पत्र प्रकाशित हो गया था अठारह सौ बयालीस में, उसमें इसने जानकारी दी थी किस प्रकार से रेलवे लाइन बनाए बचाई जा रही थी बर्टन बंधुओं के द्वारा, किसके द्वारा, बर्टन बंधुओं के द्वारा रेलवे लाइन बिछाई जा रही है, जिसे जो बर्टन बंधु कहते हैं, जॉन बर्टन, विलियम बर्टन, ये दोनों भाई थे जिसके द्वारा सर्वप्रथम अठारह सौ छप्पन में इसकी जानकारी दी। एक टीले की खुदाई करवाई गई जहां से ईंटें प्राप्त की, तो इन्होंने जानकारी दी कि यहाँ पर कोई प्राचीन स्थल रहा है। इसके नामकरण की बात करें, sindhu ghati sabhyata का नामकरण जॉन मार्शल ने इसे sindhu ghati sabhyata का, रफीक मुगल ने इसे क्या कहा, सिंधु घाटी, सॉरी जॉन मार्शल ने इसे सिंधु सभ्यता कहा, जो रफीक मुगल ने इसे sindhu ghati sabhyata कहा, और वर्तमान में जो प्रयोग है इसे हड़प्पा सभ्यता कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? हड़प्पा सभ्यता कहते हैं। क्या कहते हैं? हड़प्पा सभ्यता कहते हैं। क्या कहते हैं? हड़प्पा सभ्यता कहते हैं। क्या कहते हैं? हड़प्पा सभ्यता कहते हैं। यहाँ के प्रथम स्थल खोजे गए स्थल के इसका विस्तार कहाँ कहाँ है, कितने देशों में, भारत, पाकिस्तान, अफगानिस्तान में इसका विस्तार देखने को मिलता है। सर्वाधिक विस्तार भारत में है, सबसे कम विस्तार अफगानिस्तान में। ये जानकारी हमने प्राप्त की। इसके पश्चात इसका विस्तार उत्तर में कहाँ तक, मांडा तक, दक्षिण में दैमाबाद, पूर्व में कहाँ तक, आलमगीरपुर तक, पश्चिम में कांगेडोर तक। और कहा जाता है यहाँ पर जो देखने को मिलता है इसका क्षेत्रफल की बात करें, क्षेत्रफल बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर, जिसकी आकृति त्रिभुज के समान थी, लेकिन इसकी कुछ साइटें और खोजी जा चुकी है, इस कारण इसका क्षेत्रफल बीस लाख के आसपास हो गया है। वर्तमान में इसको कौन सी आकृति दी गई है, विषम कोणीय चतुर्भुज के समान इसकी आकृति देखने को मिलती है। इसके पश्चात हमने देखा था इसके हड़प्पा के उपनामों की बात करें, हड़प्पा सभ्यता, sindhu ghati sabhyata, सिंधु सभ्यता, कांस्य युगीन सभ्यता, मातृ सत्तात्मक सभ्यता। क्या प्यारे दोस्तों, मातृ सत्तात्मक सभ्यता, ऋग्वेद में इसे हरियूपिया कहा गया, नगरीय सभ्यता है ये। कौन सी सभ्यता है भाई? नगरीय सभ्यता है, इसे सिंधु सभ्यता भी कहते हैं। उसके बाद हड़प्पा हमने प्रारंभिक स्थल से देखी थी या प्रारंभ से देखी थी, कहाँ पर इसका वास्तव में देखा जाए तो इसका दृश्य या कहाँ इसकी लोकेशन है, तो लोकेशन देखी तो ये पंजाब प्रांत में, पाकिस्तान में साहिवाल जिले में स्थित है। इसकी खोज दयाराम साहनी के द्वारा की गई थी। ये रावी नदी के बाएं तट पर विकसित हुई है। इसका उत्खनन दो बार माधव स्वरूप वत्स और मार्टिमर व्हीलर के द्वारा, माधव स्वरूप वत्स उन्नीस सौ छब्बीस में करवाता है इसका उत्खनन, और मार्टिमर व्हीलर कब उन्नीस सौ कब करवाता है? 1946 में इसका उत्खनन करवाता है। इसके दो उपनाम भी देखने को मिलते हैं, तोरण द्वार और अर्ध औद्योगिक नगर भी इसे कहा जाता है। इसी के साथ बात करें तो यहाँ तक भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना किसके द्वारा? कनिंघम के द्वारा की गई थी और कनिंघम को भारतीय पुरातात्विक विभाग का जनक भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है भाई? भारतीय पुरातात्विक विभाग का जनक कहा जाता है। इसके नाम बदलकर क्या कर दिया? भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण विभाग कर दिया। कब? 1902 में लॉर्ड कर्जन के द्वारा कर दिया गया था। इसके पश्चात बात की थी हमने नगर नियोजन की। नगर नियोजन हड़प्पा का जो नगर नियोजन है प्यारे दोस्तों दो भागों में बटा हुआ था। पहला पूर्वी टीला और पश्चिमी टीला दो भागों में बटा हुआ था। एक प्रशासनिक वर्ग, एक सामान्य वर्ग निवास किया करता था। इसी के साथ बात करें यहाँ पर पूरा का पूरा मैप के द्वारा मैंने समझाया था। सड़कें समकोण पर काटती है, मुख्य सड़क की तरफ क्या होती थी, ये घरों के दरवाजे अंदर होते थे, गलियों में खुलते थे, सड़क को समकोण पर काटती थी, जैसे ग्रिड पद्धति, जाल पद्धति या क्या कहते हैं इसे, सड़कों को ग्रिड पद्धति या जाल पद्धति, ऑक्सफोर्ड सर्कस पद्धति भी इसे कहते हैं। ये सारी जानकारी हड़प्पा की हमने वहाँ प्राप्त की थी। ये अन्नागार है, बारह अन्नागार मिले। ये इस हड़प्पा स्थल की सबसे बड़ी इमारत मानी जाती है। ये ये दुर्ग टीला माना जाता है जिसे उच्च टीला कहा जाता है। ये नगरीय टीला माना जाता है जहाँ पर सामान्य जनता निवास किया करती थी। ये मकान की कच्ची ईंटों से बनी थी। नाली व्यवस्था यहाँ पर वास्तव में थी। क्या थी भाई? नाली व्यवस्था वास्तव में थी जिसे पक्की ईंटों से बनाया गया था। नालियों को किससे बनाया गया था? पक्की ईंटों से बनाया गया था। सड़कें समकोण पर काटती थी। इस प्रकार से हमने देखा था। कब्रिस्तान की जानकारी मिलती है। कब्रिस्तान अर्थात कहाँ पर बने हैं? दक्षिण दक्षिण की तरफ, नगर के दक्षिण में व्यक्तियों को दफनाया जाता था या अंतिम संस्कार किया जाता था। कहाँ पर? दक्षिण में। तो यहाँ से एच आकार के मिले हैं, गोलाकार के मिले हैं, आयताकार मिले हैं। कुछ कब्रें युग्म समाधियां भी हमें यहाँ पर देखने को मिलती है। इसी के साथ हमें घरों से कहा जाता है किसके घरों के दरवाजे मुख्य सड़क की ओर न खुलकर गलियों में खुलते थे। एक सिंग वाला गेंडा मिला है यहाँ पर, पीपल वृक्ष के मिलते, स्वास्थ्य के साक्ष्य मिले। महिला के महिला के गर्भ से पौधा निकला हुआ दिखाया गया है जिसे उर्वरा देवी या पृथ्वी देवी का प्रतिमा मानी जाती है। कांसे का दर्पण मिला है। ये क्या करते थे? चेहरा भी देखते थे भाई। आप नहीं देखते क्या? आप भी देखते हो ना, आप तो निहारते हो, सजते हो, संवरते हो, ये मेकअप वो मेकअप और दुनिया भर की चीजें तो वो भी करते होंगे ना। हाँ, तो मेकअप करते थे भाई, ये भी करते थे, है ना। सिंधु सभ्यता से मोर जो मोहर है वो सेलकड़ी स्टेटाइट की बनी हुई थी, थी प्रसादन मंजूषा मिली है, श्रृंगार पेटी मिली हुई है, ये यहाँ भी आ गई। और यहाँ से मानव जो है बकरे के साथ, बकरे से बड़ा प्यार करता था तो उसको जा भाई तू बकरे के साथ ही रहे, क्या किया तू जा अंदर जा, बकरे के साथ ही दफना दिया गया। ठीक है, चलिएगा। इसके पश्चात हमें जानकारी के लिए यहाँ पे सर्वाधिक अलंकृत मोहरें हड़प्पा से मिलती है। और क्या क्या जानकारी प्राप्त की प्यारे दोस्तों, तो ये सारी जानकारी इसकी लिपि के बारे में हमने देख ली।
के बाद ही हमने मोहरे देखी इसकी, किस प्रकार से मोहरे और लिपि का चित्र देखा। इसके पश्चात ये sindhu ghati sabhyata का पूरा का पूरा नगर का चित्र बना हुआ है। ये कुछ इस प्रकार से था, लेकिन इसको खोद लिया गया। खोदने के पश्चात यहाँ पर ईंटें निकाली गई। जब खोदा नहीं गया था उसके ऊपर का जो दृश्य देखने को मिलता है इस प्रकार से देखने को मिलता था प्यारे दोस्तों। ये पूरी जानकारी यहाँ शौचालय के अवशेष मिले, काष्ठ के पेटी के अवशेष यानी लकड़ी देवदार का प्रयोग किया गया था। इसमें देवदार वृक्ष का प्रयोग किया गया था। कौन से? देवदार वृक्ष का, देवदार वृक्ष का प्रयोग किया गया था। कौन से वृक्ष का प्रयोग किया गया भाई? देवदार वृक्ष का लकड़ी का प्रयोग किया गया था। यहाँ से गधे की हड्डियां मिली है, मृतभांड मिली है यहाँ से, ठीक है। तो ये सारी जानकारी हमने प्राप्त कर ली थी प्यारे दोस्तों, ठीक है। प्यारे दोस्तों लगे रहिए जोश और जुनून के साथ, और आज के लिए इतना ही काफी। कल मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। बहुत बहुत धन्यवाद प्यारे साथियों, आज के लिए इतना ही काफी। नमस्कार।